अब हैवी टेक मिनी राइसमिल को दोस्तों सिर्फ मोटर से नहीं बलकि हैवी टेक के साड़े साथ HP पेट्रोल इंजन के साथ भी चलाया जा सकता है भारत के ऐसे इलाके जहाँ पे बिजली की समस्या रहती है वहाँ पे हैवी टेक राइसमिल मशीन को चला बना संभव नहीं होता था लेकिन अभी किसान भाई साड़े साथ HP पेट्रोल इंजन के मदद से हैवी टेक के मिनी राइसमिल मशीन को चला के अपना वेपार कर सकते हैं और हजारों की दिन की इंकम कर सकते हैं वीडियो में अंतक बने रही है मशीन के बारे में पूरी हम जनकारी देंगे साथिसाथ लाइव डेमो भी दिखाएंगे नमस्कार किसान भाईयो हमारे इस यूटूब चैनल हैवी टेक किसान मशीनरी में आप सभी किसान भाईयों का बहुत बहुत स्वागत है तो जैसा कि दोस्तो आपको पता भी होगा हैवी टेक राइसमिल जिसको इलेक्ट्रिक मोटर के साथ 3 HP, 4 HP के साथ चलाया जाता है और सांथिसाद बहुत से किसान भाई हैवी टेक की मशीन को मोटर के साथ चला के अच्छा मुनाफ़ा भी पूरे देज भर के कोने कोने से कमा रहे है लेकिन दोस्तो भारत के कुछ इलाके ऐसे है जहां पे बिजली की समस्या रहती है तो वहाँ के किसान भाई हमें बताते हैं कि हम आपकी मिनी राइस मिल मशीन को चलाना तो चाहते हैं लेकिन बिजली की समस्या होने के कारण हम मशीन को पर्चिस नहीं कर पा रहे है तो उन्हीं किसान भाई हो की समस्या को सुनके हमने एक नया अविश्कार किया है तो देखिए अभी आप हेविटेक की 6 and 40 मिनी राइस मी मशीन को सारे साथ HP के पेट्रोल इंजन के साथ चला सकते हैं ये इंजन दोस्तो बहुत ही powerful है इंजन के अगर हम capacity की बात करें तो इंजन एक लीटर पेट्रोल में 2 घंटे तक अराम से चलती है और साथ ही साथ मसीन के अगर छमता की बात करें तो मसीन एक घंटे में 2 कुंटल अराम से राइस मीलिंग करता है साथ ही साथ अगर एक Lưटर पेट्रोल में अगर हम गड़ना लगा है तो इस मशीन के मदश से आप एक Lưटर पेट्रोल में चार कुंटल राइस मिलिंग कर सकते हैं और अच्छा मुनाफ़ा कमा सकते हैं एक बार हम प्रोसेसिंग समझ लेते हैं किस तरीकी से इसमें rice milling होती है देखे दोस्तों ये machine का hopper होता है इस hopper में आप धान डालेंगे एक बार में 10 से 15 किलो का धान इसमें डाल सकते हैं ये पट्टी होता है जब इसमें आप धान डालें ये पट्टी बंद रखे साथ ही साथ ये polisher होता है इसमें roller और जाली लगता है और यहां से आप polish को control करेंगे जितना भी आपको rice milling ज़्यादा करनी ही कम करनी ही यहां से आप control करके करेंगे और ये rice outlet होता है दोस्तों जहां से rice बाहर आता है और कुछ छूटे हुए जो चावल होते हैं कनकी के form में यहां से बाहर आ जाता है और देखें दोस्तों मशीन पर आपको laser cut में heavy tech लिखा हुआ मिलता है तो बिल्कुल branded machine है ब्रैंडिंग के साथ आती है तो rice milling के बाद दोस्तों जो भूसी बसता है वो इस white वाले outlet की मदद से बाहर हो जाता है और साथी साथ दोस्तों यहां पे machine पुली लगा है और इस engine में engine पुली लगता है तो यहां से आप engine को on off करेंगे और इसमें mobile भी डालना होता है तो एक बार में 600 ml आप mobile इसमें डालिये यहां से इसके साथ इंजन को चालू करने के लिए यहां पे लिवर दिया होता है इस लिवर के मदद से आप engine को start करेंगे तो यह petrol box है दोस्तों तो उपर से आप इसमें petrol डालेंगे तो engine महोती heavy है heavy tech का heavy engine तो जिन भी किसान भाईयों को लगता है कि heavy tech की machine खरीदनी है लेकिन हम motor से नहीं चला सकते हमें engine के साथ दीजिए तो उनके लिए एक सुनहरा औसर है आप heavy tech की machine को साड़े साथ HP engine के साथ खरीच सकते हैं तो वीडियो में आगे बढ़ते हैं और एक बार machine का demo भी देख लेते हैं जिससे साबित हो जाए कि machine कितना दमदार है जाए कितना दमदार है जाए कितना दमदार है तो उम्मीद है दोस्तो आपको मशीन का डेमो साथ ही साथ मशीन पसंद आया होगा तो अगर आप मशीन को अपने घर मंगाना चाहते हैं तो आप स्क्रिन पर दे नंबर पर कॉल कर सकते हैं वाटसप कर सकते हैं हमारे सेल्स टीम से बात करके मशीन के बार में पूरी जनकारी के लिए के मशीन का ओडर कर सकते घर बैठे तो आज का वीडियो दोस्तों यहीं पर समाप्त करते हैं मिलते किसी नए वीडियो में नए मशीन के जनकारी के साथ अगर आपने अभी तक हमारे इस यूटूब चनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसी प्रकार के और नए-n का ओडर जरूर करे धन्यवाद